गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का जो हमारा टॉपिक है, वो प्लांट फिजियोलॉजी की फ़र्स्ट यूनिट है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट और बहुत ही लेंथी यूनिट है, जिसके अंतर्गत हम पढ़ते हैं plant water relationship यानी पादप एवं जल के मध्य कौन से संबंध हैं। जब पादप और जल के मध्य संबंध की बात होती है तो हमें पादप और जल दोनों के फिजियोलॉजिकल क्योंकि हम एक लाइन शुरू से सुनते हैं कि जल ही जीवन है, अर्थात पादप हो या जीव जंतु हो, उन सभी की जो जीवन चक्र है वो कहीं ना कहीं जल के ऊपर निर्भर है। तो यहाँ पर हम जल के महत्ता को देखते हुए उसे पादप के साथ उसके क्या संबंध हैं, पादप के लिए वो क्यों उपयोगी हैं और पादप एवं उसके मध्य क्या सिचुएशंस होती हैं, क्या वर्क होते हैं, किस तरह से वो अपने यूज में लेता है जल को और पादप के लिए जल किस प्रकार से उपयोगी है, ये सारी चीज़ें हम इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। पादप कारिकी का जो जनक हम कहते हैं वो है स्टीफन हेल्स। स्टीफन हेल्स ने सर्वप्रथम यहाँ पादप और जल के संबंधों का भी अध्ययन किया, अतः उन्हें पादप कारिकी का जनक भी कहा जाता है। तो let's start with the first topic, plant and water relation. Plant water relation की जब बात करते हैं तो हम यहाँ पर हमें कुछ जनरल फीचर्स अपने को देखने होते हैं, वो हैं के भौतिक एवं रासायनिक गुण। जब हम जल के भौतिक एवं रासायनिक गुणों की ओर जाते हैं तो हमें कई कैरेक्टर्स नज़र आते हैं। हम बचपन से कई चीज़ें पढ़ते आ रहे हैं जल के बारे में और उसी को हम यहाँ पर एक तारतम्यता से समझने की कोशिश करेंगे कि पादप के लिए जल किस प्रकार से उपयोगी है और जल की जो प्रॉपर्टीज हैं वो उसे किस प्रकार से फेवर करती हैं। तो यहाँ पर हम लाइन टू लाइन रीड करते हैं और उसी के अकॉर्डिंग हम समझते हैं कि देखिए, जल को जीवन का द्रव यानी फ्लूइड ऑफ लाइफ कहा गया है, अर्थात हम कहते हैं कि जल ही जीवन है या जीवन के लिए जल जिन लाइफ की किसी न किसी लाइफ स्पान में आवश्यक होता है। तो इस वजह से हम इसे एलेक्जियर ऑफ लाइफ भी कहा कहते हैं, यानी जीवन का सोम रस भी कहते हैं।
जल में विशिष्ट ऊष्मा यानी उसका एक अप्रोप्रिएट टेम्परेचर होता है। उच्च वाष्पन, उच्च वाष्पन का अर्थ है अर्थात वो 100 डिग्री टेम्परेचर पर गर्म करने के बाद वो वाष्पीकृत होता है। ऊष्मा एवं उच्च ससंजन व आसंजन बल पाए जाते हैं। देखिएगा ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, जब आप एसेंट ऑफ सेप पढ़ते हैं, रसारोहण पढ़ते हैं, तो वहाँ पर आपको ये चीज़ें समझने को मिलती हैं। तो दो समान मॉलिक्यूल्स के मध्य जो रिलेशन पाया जाता है, ये मानिए जल के मॉलिक्यूल्स हैं, तो इनके मध्य जो ससंजन जो बल पाया जाएगा, जो इन्हें चिपकाने में सहायक होगा, वो कहलाता है कोजिव फोर्स यानी ससंजन बल। जबकि अगर ये दीवार यानी कि ए और बी जल के अणु एवं इस दीवार के मध्य जो इन्हें चिपकाने में सहायता कर रहा है वो है आसंजन बल। तो समान अणुओं के मध्य उपस्थित जो बल होता है जो उन्हें एक दूसरे से जोड़े रखता है वो है ससंजन बल, और जो दो असमान, असमान जैसे जल एवं कांच के मध्य, जल एवं जाइलम के मध्य जो यहाँ पर जो फोर्स पाया जाता है जिसकी सहायता से जुड़े रहते हैं वो आसंजन बल कहलाता है। तो आसंजन बल ससंजन बल की अपेक्षाकृत कमज़ोर होता है, और यही रीज़न है कि जल का एक हाँ, लंब बन जाता है, एक पंप फॉर्मेशन में बन जाता है, एक कैपिलरी मैकेनिज्म होता है, और जल आसानी से जो है कहीं पर ब्रेकडाउन नहीं होता है। उसका जो पीछे जो एक रीजन है वो है जल के अणुओं के मध्य कौन सा बल पाया जाता है, ससंजन या कोजिव फोर्स। ओके, जल के अणुओं के मध्य दुर्बल हाइड्रोजन बॉन्ड उपस्थित होते हैं। हम यहाँ पर कहें कि जल के अणुओं के मध्य दुर्बल हाइड्रोजन बॉन्ड उपस्थित होते हैं, जिसकी वजह से ये आसानी से जो है हाइड्रोजन जो है उसका ब्रेकडाउन हो जाता है, टूट जाता है और टूट करके वो अन्य रूपों में परिवर्तित किसी के भी साथ संयोजित हो सकता है। जल अगर हम देखें तो तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, ठोस, द्रव एवं गैस, तीनों अवस्थाओं में ये उपस्थित होता है। जल को हम यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसे हम कहते हैं यूनिवर्सल सॉल्वेंट, जो कि आपको यहाँ पर विसरण, रसारोहण में आपको पढ़ने को मिलेगा, डिफ्यूजन में मिलेगा, आपको परासरण में पढ़ने को मिलेगा कि सॉल्वेंट क्या होता है। अर्थात हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जल एक यूनिवर्सल सॉल्वेंट है जो आसानी से किसी के भी साथ मिल जाता है। जल की पीएच यहाँ पर लगभग सात होती है, जो कि उदासीन नेचर को दर्शाता है, किंतु पादपों के लिए जो है अम्लीय जल आवश्यक होता है। जल की विशिष्ट घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड होता है, अर्थात चार डिग्री सेंटीग्रेड पे ये बर्फ में परिवर्तित होने लगता है। इसका विशिष्ट घनत्व जो इसका एक्सपेंशन पीरियड है, जो जिस समय ये इसका अधिक क्षेत्रफल होता है, वो है इसका चार डिग्री सेंटीग्रेड, यानी चार डिग्री सेंटीग्रेड पर ये अत्यधिक घनत्व रखता है। जल के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उन तथ्यों के बारे में भी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। Our protoplast protoplasm have contain approx 90 to 95 percent of water. अर्थात हम यहाँ पर कह सकते हैं हमारा कोशिकाओं का जो जीव द्रव्य है वो जीव द्रव्य लगभग 90 से पंचानवे प्रतिशत तक जल से बना होता है, जो कि ये प्रतिशतता जल के महत्वता को दर्शाती है। अर्थात चाहे वो किसी भी प्रकार फॉर्मेट में हो, किसी भी स्टोरेज फूड के रूप में हो, वहाँ पर जल उपस्थित होता ही है। नेक्स्ट है, जल की अनुपस्थिति में जीव द्रव्य निष्क्रिय हो जाते हैं। हम जानते हैं कि जल जो है किसी न किसी फॉर्मेट में आवश्यक होता है, तो जल की उपस्थिति में ये निष्क्रिय हो जाते हैं पादप। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं जल की उपस्थिति में किस प्रकार से निष्क्रिय हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा आप, जल जो है जीव द्रव्य एवं कोशिकाओं की कार्यप्रणाली के लिए बहुत ही आवश्यक है। जैसे ही आप प्लांट सेल्स को जल की कमी होती है तो वो शिथिल हो जाए, सॉरी, वो निष्क्रिय होने लगती हैं एवं सिकुड़ने लगती हैं या मृत प्राय हो जाती हैं। अगर हम यहाँ पर इनकी बात करें तो सेकंड हम देखते हैं कि किस प्रकार से विभिन्न कार्बनिक एवं अकार्बनिक पदार्थ, मोस्टली अगर हम कार्बनिक पदार्थों की बात करें और हमारे जीवों के शरीर के कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो हम जानते हैं कि सभी जीवों का शरीर, चाहे वो पादप हों या जंतु हों, उनका शरीर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, न्यूक्लिक एसिड आदि से मिलकर बना होता है। ये सभी मुख्यतः जल की अनुपस्थिति में निष्क्रिय हो जाते हैं और इनके निष्क्रिय होने के फलस्वरूप विभिन्न एंजाइमेटिक मैकेनिज्म नहीं हो पाती, जिसके परिणाम स्वरूप ये निष्क्रिय हो जाते हैं और जब ये निष्क्रिय हो जाते हैं तो कोशिकाएँ अपना कार्य नहीं कर पाती। जल एक अति महत्वपूर्ण माध्यम है जिसके द्वारा पादपों में गैस एवं खनिज लवणों का संवहन होता है। जल के द्वारा विभिन्न पादप खनिज एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाए जाते हैं। इन पदार्थों का संवहन मुख्यतः विसरण विधि द्वारा होता है। नेक्स्ट यदि हम देखें, जल का एक जो अति महत्वपूर्ण कार्य है वो है टर्गर प्रेशर को बनाए रखना, टीपी को बनाए रखना। और टर्गर प्रेशर बनाए रखने में जल अति आवश्यक होता है और इसी टर्गर प्रेशर के फलस्वरूप पादप के अंकुरण से लेकर जड़ावस्था तक या हम कहें ओल्ड स्टेज तक कई महत्वपूर्ण कार्य किए जाते हैं। जीव की सभी उपापचयी क्रियाएं द्रव माध्यम में ही पूर्ण होती हैं। हम जानते हैं कि आ, कोई भी जो जीव है, पादप है या जल है, उसकी विभिन्न जो क्रियाएं होती हैं वो किस माध्यम में होती हैं? मोस्टली जलीय माध्यम में। नेक्स्ट हम लेते हैं, यदि हम बात करते हैं यहाँ पर फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन की, तो हम जानते हैं और जल एक बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। यदि हम प्रकाश संश्लेषण की बात करें तो वहाँ पर जो लाइट मैकेनिज्म है, उस लाइट मैकेनिज्म का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग आता है जिसे हम कहते हैं फोटोलाइसिस ऑफ वाटर या जल का प्रकाशीय अपघटन। तो जल का प्रकाशीय अपघटन होकर कर वहाँ पर हाइड्रोजन परमाणु वगैरह मुक्त होते हैं। ये हाइड्रोजन परमाणु वाहक के रूप में कार्य करते हैं और इसके परिणाम स्वरूप CO2 का अपघटन होता है। अर्थात हम यहाँ पर कहें कि फोटोलाइसिस ऑफ वाटर जो है वो जल के द्वारा ही प्रकाश की उपस्थिति में होता है, जल का अपघटन होता है और उसके द्वारा जो है प्रकाश संश्लेषण की क्रियाओं का संचालन होता है। नेक्स्ट हम देखें यहाँ पर पादप के नवजात अंगों के निर्माण व विकास के लिए जल की आवश्यकता होती है। हम जानते हैं कि जो सीड होता है, सीड के जर्मिनेशन के लिए वाटर बहुत ज़रूरी है। उस वाटर को वो सीड एब्जॉर्ब, बीज एब्जॉर्ब करके स्वेल अप होता है और स्वेल अप होने के साथ ही उसमें अंकुरण शुरू होता है। तो अर्थात हम यहाँ पर कह सकते हैं कि बीजों के अंकुरण को, अंकुरण के लिए एवं उनके नवजात अंगों के निर्माण एवं विकास के लिए जल एक अति आवश्यक एलिमेंट्स तत्व है। जल एक सार्वत्रिक विलायक है जो वाहक का कार्य करता है। जल में विशिष्ट उष्मा उपस्थित होती है जो कि ताप प्रतिरोध का कार्य करती है। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि पादप में जो है जल का संवहन रेगुलर होना क्यों आवश्यक है, क्योंकि हम यहाँ पर कह सकते हैं कि उसकी विशिष्ट उष्मा जो होती है वो टेम्परेचर को बढ़ने नहीं देती और पादप के तापक्रम को बनाए रखती है। नेक्स्ट, जल विलयों के परिवहन जैसे परागण, प्रकीर्णन, युग्मकों के स्थानांतरण आदि में भी सहायक होता है। It means हम यहाँ पर कहें कि पादप के विभिन्न आयाम या विभिन्न क्रियाकलाप जो हैं वो जल के ऊपर ही निर्भर हैं। नेक्स्ट स्लाइड लेते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर पारगम्यता की। तो पारगम्यता क्या है? अगर हम पारगम्यता की बात करें तो पारगम्यता मुख्यतः चार प्रकार की होती है, जिन्हें हम अपारगम्य मेम्ब्रेन झिल्ली, पारगम्य झिल्ली, अर्धपारगम्य झिल्ली और चयनात्मक पारगम्य झिल्ली के रूप में पढ़ते हैं। पहले हम यहाँ पर लेते हैं अपारगम्य झिल्ली।
इसे थोड़ा समझिएगा, मैं अभी एक डायग्रामेटिक में वे में आपको समझाऊंगा। जल जब विलेय एवं विलायक दोनों ही झिल्ली के पार ना जा सकें तो उस अवस्था को हम क्या, उस झिल्ली को क्या कहेंगे हम? अपारगम्य झिल्ली। इसके उदाहरण हैं यहाँ पर क्यूटिकल, एल्यूमिनियम फॉइल। यदि हम देखें क्यूटिकल जो कि वसा की बनी होती है वैक्स के रूप में, उसका डिपोजिशन होता है तो वहाँ पर विलेय एवं विलायक दोनों ही जो हैं उसके पार नहीं जा पाते। तो ये कौन सी मेम्ब्रेन के रूप में कार्य करती हैं? अपारगम्य झिल्ली। नेक्स्ट हम बात करें पारगम्य झिल्ली। पारगम्य झिल्ली वो जिसमें विलेय और विलायक दोनों ही उस झिल्ली के आर पार आ जा सकें, तो इस प्रकार की झिल्ली को हम पारगम्य झिल्ली कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल सेल वॉल। इसकी ड्यू क्योंकि इसकी कोशिकाएं मृत होती है, अतः कोई भी पदार्थ, किसी भी प्रकार का पदार्थ यहाँ पर अवरोध उत्पन्न नहीं करता और ये एक कोशिका से दूसरे कोशिका में आसानी से जा सकती हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर सेल वॉल कहा गया है। नेक्स्ट यदि हम देखें अर्धपारगम्य झिल्ली, यहाँ पर समझने योग्य बात है। अपारगम्य यानी कुछ भी पार नहीं हो रहा, पारगम्य यानी सब पार हो गया। अर्धपारगम्य, अर्धपारगम्य का मतलब है आधी चीज़ें जा रही हैं और आधी नहीं आ रही है। तो यहाँ पर हम विलेय और विलायक से अर्थ लेंगे, अर्थात इस प्रकार की जो झिल्लियाँ होती हैं वो विलायक को तो पार होने देती हैं, किंतु विलेय उसमें पार नहीं हो पाता। उसके लिए विलेय के लिए ये अपारगम्य, जबकि विलायक के लिए पारगम्य होती हैं। तो this type of membrane are known as semi permeable membrane, अर्ध पारगम्य झिल्ली है। इनके उदाहरण जरूर याद रखिएगा, ये कई एग्जामों में पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के रूप में, और मोस्टली जो है अर्ध पारगम्य झिल्ली और चयनात्मक पारगम्य झिल्ली के बारे में ही पूछा जाता है। तो अर्ध पारगम्य झिल्लियों के रूप में यहाँ पर है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेलफोन झिल्ली, साइनाइड झिल्ली आदि। याद रखिएगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेलफोन, जो सेल वॉल है, जो कोशिका भित्ति है वो है पारगम्य, जबकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है, कोशिका झिल्ली जो है वो है अर्ध पारगम्य। देखिएगा ये एक डायग्राम मैंने यहाँ पर प्लॉट किया है, इस डायग्राम से समझिएगा। ये जो ग्रीन लाइन से जो आपको नज़र आ रही है वो है मेम्ब्रेन। मेम्ब्रेन इस साइड जो है यहाँ पर, इस साइड जो है ये तो है आपकी मेम्ब्रेन, यहाँ पर आपके सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों रखे हुए हैं। यहाँ से जिन जिन का गमन हो रहा है उसी के अकॉर्डिंग वो मेम्ब्रेन डिफाइन की गई है। तो देखिएगा यहाँ पर अर्धपारगम्य झिल्ली की बात करते हैं हम। यहाँ सॉलिड ल्यूट और सॉल्वेंट दोनों ही इस मेम्ब्रेन के आर पार हो सकते हैं, सॉरी नहीं हो सकते। तो इस प्रकार की मेम्ब्रेन क्या कहलाएगी? अपारगम्य। ये गलत लिखा हुआ है, यहाँ पर आप सही पढ़िएगा, अपारगम्य है ये, अपारगम्य। ओके, तो इस प्रकार की मेम्ब्रेन है अपारगम्य झिल्ली। दूसरी ओर अगर आप देखते हैं पारगम्य में, इसे अपारगम्य पढ़िएगा आप। सेकंड जो है हमारी वो है पारगम्य, अर्थात वो झिल्ली जिसमें से सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों ही पार हो जाएं वो कहलाती है पारगम्य। थर्ड टाइप की अब हम देखेंगे यहाँ पर अर्धपारगम्य। तो अर्धपारगम्य का अर्थ यहाँ पर वो मेम्ब्रेन जिसमें से देखिएगा सॉल्यूट विलय तो ना निकल पाए किंतु सॉल्वेंट आसानी से पार हो जाए, वो आपकी कहलाती है अर्धपारगम्य प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेलफोन मेम्ब्रेन्स। ना लास्ट जो है वो है आपकी चयनात्मक पारगम्यता। चयनात्मक में हम यहाँ पर कहें, मान लीजिए दो या दो से अधिक सॉल्यूट हैं तो उनमें से एक सॉल्यूट को तो वो पार कर रहा है जबकि दूसरा सॉल्यूट रुक रहा है। तो it means यहाँ पर क्या हुआ, चयन हुआ, और उस चयन के कारण इसे कहा जाए चयनात्मक पारगम्य झिल्ली। यहाँ पर देखिएगा solute one, solute two, solute three, इनमें से सिर्फ सॉल्यूट वन और सॉल्यूट टू ही, यहाँ सॉल्यूट थ्री ही पार हो पा रहा है जबकि सॉल्यूट टू आर पार नहीं हो रहा है, अर्थात इसका इसमें चयन किया गया जबकि सॉल्वेंट फ्लुएंटली इस पे गुजर रहा है। तो इस प्रकार की जो झिल्ली कहलाती है वो चयनात्मक पारगम्य झिल्ली कहलाती है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है टोनोप्लास्ट। ओके, तो टोनोप्लास्ट में ये पाई जाती है। तो चयनित पारगम्यता को इस प्रकार से कहा गया। इस प्रकार की झिल्लियों में विलायक के साथ कुछ विलय भी पारगम्य होते हैं। ये झिल्लियाँ मुख्यतः carbon dioxide, oxygen, nitrogen, ether, alcohol आदि के लिए पारगम्य होती हैं, जबकि यह फॉस्फोलिपिड्स एवं प्रोटीन आदि के लिए अपारगम्य होती है। धन्यवाद। होपफुली ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। इसके बाद हम इसका नेक्स्ट वीडियो लेंगे। धन्यवाद।